दोस्तो जैपनेज ओटो मॉवाइल कमपनी मारूती स्चुकी अपनी बीटाड़ा ब्रेजा स्वी का एक नया मोडल जल्दी इंडियन मार्केट में लेकर आने वाली है बजा यही है कि अभी तक ब्रेजा में अपने को कुछ नॉर्मल कॉस्मेटिक चेंजे सी नजर आई है लेकिन अपकविंग ब्रेजा फीचर्स के साथ साथ इसके नाम को भी अपडेट करने की कोसिस की गई है जिया दोस्तो आपकविंग ब्रेजा फीचर्स रहने वाला है क्या इंजन पावर रहने वाले है तो सारी बात करेंगे उससे पहले कैसे हो आप लोग आप लोग को मेरा नमस्कार, सलाम और आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्मार्ट का रिव्यू के एक और नई फ्रेश वीडियो में दोस्तो जहां आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले मारत वी सुजुकी की दि मौस्ट पॉपलर इंडियाज कस्टमर फेवरेट स्वीबी सेकेंड जनरेशन भीटारा ब्रीजा स्वीबी के बारे में जियां दोस्तो जैसा की कुछ लीक और अपडेट निकल कर आ रहे हैं से ये कनपरम होता है कि ब्रीजा आप सेकेंड जनरेशन जल्दी इंडियन मार्केट में एंट्री लेगी जिसमें हमें काफी कुछ नया पीचर्स देखने को मिलने वाला है जैसे कि संदूप के ऑप्सन पैट्रोल इंजन के साथ साथ डीजल इंजन तो उसी के बारे में आज के अम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो वीडियो में लाज तक बने रहना ताकि आपसे अपकमिंग भीटारा ब्रीजा एस्वी से जुड़ी तमाम अपडेट आपसे मिस नहों और आपको कोई भी स्मार्ट कार की रिव्यू चीए तो सस्क्राइब कर ले हमारी चैनल स्मार्ट कार रिव्यू को दोस्तो अगर वीडियो प्संद आए तो एक लाइक जरूर करना तो दोस्तो मार्टी सुड़ी एक तरफ से देखा जाए तो अभी तक वीटारा ब्रीजा एस्वी को कुछ कोस्मेटिक चैंजिस के साथ ही लाँच करते आ रही थी लेकिन लोग अब वीटारा ब्रीजा एस्वी में कुछ नया देखना चाहते हैं जैसे कि ब्रीजा के सेग्मेंट में और भी कारे हैं उसमें नए ने फिचर्स और काफ़ी अलग वालिटी देखने को मिलते हैं तो लोगों को कहना है कि भाई अब बीटारा ब्रीजा एस्वी में वो वाली बात नहीं रही तो ये बात कमपनी मारुती सुझुकी को कहीं न कहीं लगी है लेकिन अब जैसा कि कुछ लीक और अपडेट से लिकल करा रहे हैं ये ख़वर निकल करा रहा है कि मारुती सुझुकी अपनी वीटारा ब्रीजा एस्वी के सकेंड जर्नेशन मॉडल को जल्दी इंडियन मार्केट में लाँच करेगी और साथ ही ये भी अपडेट आ रही है कि वीटारा ब्रीजा एस्वी में जबरदस फीचर्स के साथ साथ इसके इंजन में भी काफ़ी कुछ बदलाब देखने को मिलेंगे तो ही अब बात कर लेते हैं इसके लोक्स और डिजैन की तो आने वाली सेकेंड जर्नेशन बीटारा ब्रीजा एस्वी के डिजैन को सुजुकी ने भरपूर फीचर्स के साथ अपडेट किया है और लुक्स में ये गाड़ी काफ़ी ज्यादा मस्कुलर के साथ नजर आने वाली है और इंडियन मार्केट में लाँच होते इस गाड़ी का काफ़ी ज्यादा तैल का मचने वाला है विकॉज इंडिया में इसका बड़ा कस्टूमर बेस है और अपने सेग्मेंट में ये कार काफ़ी ज़्यादा चर्चित S.E.P. थी लेकिन फीचर्स बाइज में अभी पीछे होने की वज़े से इसके सैलिंग पावाल पे काफ़ी ज़्यादा एफेक्ट बड़ा है और विटार आप डेजा एस्ट बी लवर्ड सेकेंड जनेरेशन मोडल का काफ़ी वेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं तो यहीं बात कर ले दें इसके फ्रंट लुक की तो सामने से ही आपको सुजुकी की लोगों के साथ बिलकुल नया फ्रंट किल देखने को मिलेगा साथ ही आपको नीरी डिजैन प्रजक्टर हेड लेम के साथ नया DRS देखने को मिलने वाला है नीचे की दरब आपको री डिजैन बंपर के साथ फॉग लेम की नई हाउसिंग देखने को मिलेगी रेर में आपको नई टेल, लाइटर, सार्फिन, अंटीना और बटाया जारा इस कार में आपको डुएल टोर और मॉन्टोर की आप्सन भी देखने को मिलने वाला है दोस्तो साथ ही ये भी ख़वार निकल कर आ रही है कि मारती सुझुकी विटारा ब्रीजा एस्वी काफी हद तक ग्रेंड ब्रीजा एस्वी पर अधारित होगी तरिस बज़े से विटारा ब्रीजा एस्वी बिल्कुल नया लुक के साथ नजर आने वाला है लेकिन इसके डिजैन के वैसे इस कार काफी जादा अग्रेसिव लुक के साथ नजर आने वाली है लेकिन अब अब डेट आये है कि मारती सुझुकी विटारा ब्रीजा एस्वी को देखा भी गया है या एक Second Generation Bit.A.R.D.I.C.V. होगा लेकिन जो अभी तक सुजुकी Bit.A.R.D.I.C.V. को देखा गया उससे ये कंफर्म होता है कि मारूती सुजुकी अपनी New Model Bit.A.R.D.I.C.V. को एक नया लुक दिया जाएगा और ये कंफर्मेशन किया गया है कि Bit.A.R.D.I.C.V. के Coming.A.R.D.I.C को CNG की Option में 2022 तक के अंतक लाउंच कर सकता है और वहीं अभी के Bit.A.R.D.I.C.V. में जो Upcoming Bit.A.R.D.I.C.V. है उसमें आपको पैट्रोल इंजन में 1.5 लिटर का Amid Habitat पैट्रोल इंजन देखने को मिलेगा जो की 104 BHP के करीब पावर देने वाला है और ये इंजन आपको 6-speed manual के साथ 7 automatic gearbox की option में देखने को मिलेगी माइलेज में आपको manual के साथ 17.3 km2.0 की देखने को मिलेगी जब की automatic के साथ आपको 18.7 km2.0 की देखने को मिलेगी दोस्तों ही थोड़ा द्यान देश के interior की तरब तो Upcoming Bit.A.R.D.I.C.V. को interior को पहले से जादा काफी जादा premium interior बनाया गया है इसके interior front में आपको 10 इंज के करीब input touches के display देखने को मिलेगी जो की connectivity, convenience के advanced feature YouTube जैसे features को support करेगा और साथ ही आपको इसके interior में नए software dashboard के साथ Suzuki की logo के साथ एक नया steering wheel देखने को मिलेगी जिसमें आपको पूरा control देखने को मिलेगा यानि आपको cruise control और window control भी देखने को steering में ही देखने को मिलेगा और ये control आपको cable top gradient में ही देखने को मिलेगी और साथ ही आपको इसके interior में 7 inch circuit digital instrument cluster, wireless mobile phone charging, push touch stop button, heated and ventilated seat, voice command safety features, 5% sitting arrangement, sunroof option, keyless entry जैसे features आपको इसके interior looks में देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों ही अब बात आती है life is important features की यानि की safety के तो इसके body में आपको high standstill body देखने को मिलेगी और साथ ही आपको 6 airway, 360 degree camera with reverse parking camera, hill launch assistant, electronic accessibility program, downhill control, anti tap alarm system जैसे features आपको इसके safety looks में देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों इस feature के साथ मारूती स्यूकी बिटाराप वीजा एसीबी अपने segment में काफ़ी ज्यादा powerful बनने वाली है और इस car का मुकाबला Indian market में मेंद्रा की XCB 300 और क्रिया की sonnet जैसे सांदार कारों से कड़ी ठकर होने वाली है वहीं अब बात आती है मारूती स्यूकी बिटाराप वीजा एसीबी के launch और प्राइज की तो Indian market में इस car की प्राइज न्यू मोडर वीटाराप वीजा एसीबी की प्राइज 9 लेक से सुरो कर 13 लेक तक की आपको Indian market में देखने को मिल सकती है और इस car को 2021 के last तक launch किया जा सकता है तो दोस्तो आपको ये विकार कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताना इसी के साथ अगर हाप अमारे smart car review पे नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर bell icon को भी दबा लेना ताकि आपको ऐसी तमाम smart car की वीडियो मिले सबसे पहले दोस्तो अगर वीडियो संद आए तो एक like जरूर करना झाल